नमस्कार आपन पाता न्यूज 18 लोकमत आणी 17 तासांचा सुटकेचा थरा राखेर संपलेला है रेस्क्यू ओपरेशन पूर्ण जालाई वेवस्थित जालाई येशस्वी जालाई कोणी जख्मी जाला नाई पुटली जीवीत कीमा आन्य कोंट्याई प्रकारची हानी जाली नाई नेभीने ओपरेशन वेवस्थित पार पाडला एंडी आरेफ चा जवानाई पार पाडला ठान्याचे एंडी आरेफ चे आनी फायर बिगेट चे जवानाई गटनास्वरी पोचले होते डॉक्टर अंचु टीम गटनास्वरी तैनाथ होती हे सगल जरी पार पडला असला तरी जबाबदारी कुणाची हाँ प्रश्णाता ओपरेशन पुल्न धाल्यानंतर उपसिखोकर प्रवाशांचा जीव धोक्यात नेमता कोनी घातला नंदी जर्का दुखली भरून वहात होती आणिक थे कलडच नाईका अजीचा रेल्वे स्थानका वरून निक्ताना रेल्वे प्रशासानाला आणि महालक्ष्मी चा मोटरमनला रेल्वे मार्ग पान्या खलती गेला याचा अंदाज चाला नाहीका आणिक जर्का आंदादाला असेल जवर्दस्त पाउसासा नती गुखली भरून वहाताशनाचा तर प्रवाशान सा जीव धोक्या दधालून या महालक्ष्मी रेल्वे चा मोटरमनला गाडी स्केशन वरून काह लवनी याणि उडे कानेली या सरके कही प्रश्न आता उप आता उपसित केले जाओ शक्ता है इस सगय प्रश्न सर्वसामान्य लोकांचा मनातले न्यूस 18 लोकमत न उपसित केले आपत्ती वेवसापन दरात्री आठ वादल्या पासुन कुठे होता नदी ओर्फलो जाली होती या आपत्ती वेवसापन चप्शाला आनिक संबंधिता ना कल्डनाई का कसकल्डनाई महालक्ष्मी एक्स्प्रेस अंबरनाथ चा पूढे गेलीच कशी प्रवाशांचा जीव धोक्याद गालनाला जबाबदार कोन योड़स नाई तर एलवेचा प्रशासानाला परिस्तिती चा अंदाज का यू शकला नाही आ सुधा आतीशे महत्वासा प्रश्न न्यूज 18 लोक मत है सर्व प्रश्न उपस्षित करताया तार इसकी ओप्रेशन संपल्या मुले आमी है सगय प्रश्न उपस्षित करतो है कि या सगया प्रश्नांची उत्तर नेमक कोन देना है आप अन हेलिकॉप्टर मदली दृश्य पातो तो ने वीचे अ हेलिकॉप्टर ना ही दृश्य टिपले तर ही प्रथ्यक्ष्य जमीनी वर्क्षी उराच्या पाण्यात लियती शेब भीशना शेया स्वाति लोकंड ए अपले प्रतिनीदियेत्ट स्वाति आज सकाल पसु काही बेड़ा पुर्वीची आपन पातुआ होता हशा पधतीन इथे पाणी साचला होता प्रवाशांच तरा समधना है कि काही काल रेल्वेचा डब्याच्या आत मधे सुध्धा पाणी आला होता जरका अपन इथल्या रेल्वेचा रोलांची आणी गाडीची स्थिती पाह यह शक्ण्या सारखी स्थिती होती तर रेल्वे प्रशासानाला मोटर मनला अलीकल चा पलीकल चा रेल्वे स्टेशन चा व्यवसापनाला या गोश्टी कल्या कशा ना ही या सगला मदत कार्या मदे जसे नेभी, आर्मी, मजे एंडी आरेफ चे जबान, ठाने माहापाली केचे कर्मचारी यह सगले जोडलेले होते तसे ठाने जिल्ल्या चे पालक मंत्री सुधा यात स्वता लक्षठे उन होते एकना चिंदे त्यानी कशा पद्दतीना परसिती अपन पाफो यह सब्सक्राइब जानूंगे खरतर एक चाउजा ते पंदर तसाम स्वता ने जोड़ी उल्टून गेला है और ही सगी मंदर इथे जै तेंचा परंत अंडी आरेफ चे मदती चा आदी ना कुठल पान ना साधी पानी पाउस ओ लगिला ना काही आई जले रा ऐघे डरे पाली टीडरे पाली त्डरे पाली जगे सगे स्थानिक जी अंतर ना है ती आली परंतों बीद्धा ती संवता है परंत फिए स्थानिक लोके ना कुठल असार मेत खरतर मी इफ्चे मंतरि मह और्दाेंशी देखिल बोल्र बोलव तैनि नेवी औरन एयरफोर्स स प्रशासना ने केली होती। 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 क्योंकि रेस्क्यू ऑपरेशन खतम हो चुका है। सभी लोग सुरक्षित जगह पहुच गये। अगर ये नदी का बहाव इतने उपर से था। ये पट्री के इतने उपर से ये पानी बहरा था। तो क्या बदलापूर, अंबरनाथ और वांगणी के यहां स्टेशन मास्तर को कुछ भी नहीं पता चला कि इतना पानी का बहाव है। हमें गाडी आगे नहीं लेके जानी चाहिए। नहीं ये बदलापूर में आप देखेंगे। बदलापूर और अंबरनाथ में पूरा पानी रिसीड हमारी कुछ लोकल ट्रेंस भी वहां स्ट्रेंडेट थी रात के टाइम में। पानी रिसीड हुआ था पानी रिसीड होने के बाद तो आपको गाड़ियां तो चलानी पड़ती है ना पाथ क्लियर करने के लिए तो हमारी जो खाली गाड़ियां थी हमने उनको साइडिंग में लेकर के उनको वहीं रखा और ये गाड़ी माल अक्ष्मी के पहले पानी रिसीड होने के बाद हमने एम्यू को एक चलाया कर्जत तक के वो कर्जत तक के आराम से वो पहुँच गई बिना कोई तकलीफ के कर् प्रॉब्लम नहीं था मतलब बदलापूर से पांच किलो मीटर आगे वांगनी से पांच किलो मीटर पहले यह बीच सेक्शन में जहां उल्लास रिवर बिलकुल ट्रैक के बाजू बैठी है वहां पक फ्लो इतना वह पूरा कैच्मेंट एरिया है पहारी इलाके में मुसलादा बारीश चालू थी वह बारीश का जो पूरा कैच्मेंट एरिया में जो पानी जमा हो रहा था वह अजानक इतना स्वैल हो गई वह उलास जो रिवर है जी उसके कारण हमको यह दिक्कत आई और लकली इसमें हमारी एसकॉर्टिंग की पार्टी रहती है आर पीएफ की वह ज सुनिल जी और दो सवाल है आपके लिए मैं चाहता हूं कि आप थोड़े विस्तार से जवाब दे इसके बारे में जबकि कई सारे लोगों ने ना की सिर्फ नेटवर्क 18 से कहा है बकि सभी लोगों से कहा है कि बार-बार जवानों से और कंट्रोल रूम से फोन करते रहे ले यह तो आजकल वाटसब मशिनरी जो है इतनी फास्त हो जाती है कि कुछ भी अफ़ाएं चली जाती है ऐसा कुछ भी नहीं है मैं खुद भी जनल मैनेजर डियारेम हम सब कंट्रोल में थे और एक एक पैसेंजर मैं आपको अभी आपको दस ऐसी मैसेजिस भीजता हूं पैसे हlas के सिर एलवें के ट्टरेंडल पर देखिए एक मिनट का हम गरेसे कितने पैसेंजर उसको तारीफ किया है लेकिन सुनिल जी सुनिल जीबोहत सारे लोगों सब्सक्राइशी है यह अच्छी बात है लेकिन कुछ ऐसे पैसेंज्जर नोंके हम आरेपास है वो ट्रेन में थे तभी उन्होंने बोला कि 7-8 घंटे तक उनके पास कोई सुवीधा नहीं पहुची ना उन्हें पीने का पानी मिला ना खाना मिला यहां तक उन्होंने कहा कि डिब्बे में साब भी घुसाया था और ऐसे सारे माहोल में बाहर पानी अंदर साब ऐसी परिसिती में उनको 7-8 घंटे तक रुकना पड़ा था आप मुझे परमिट कीजिए बोलने के लिए जी बोली है आप 1050 में से मुझे आप एक दो यह बता रहे हैं आपको यह बताओं यह ट्रेन अगर नॉर्मल टाइम पर भी अपने जाती थी अगर नॉर्मल टाइम पर मैं अगर इसका पैसेंजर हूं और पैसेंजर करके नॉर मैक्जीमम पैसेंजर को तो सबेरे उटने के बाद मालूम पड़ा कि हमारी वांगनी में है या बदलापूर में है ऐसी बात नहीं है सुनी जी बहुत से पैसेंजर को अंदाजा आ गया था कि गारी बहुत देर से यहां पे रुकी है बहुत से लोगों नी वीडियो भी नि पॉजिटिव साइड आपने बताई निगेटिव साइड बताना भी हमारा काम है ठीक है निगेटिव साइड आपकी आप हमने देख लिए वह हम सुन लिए हैं ठीक है सुनील जी और सिर्फ दो मिनिट आपका लेना चाहूंगा स्वाती हमारी रिपोर्टर है जो आज सुब नौ बज़े से फिल्ड पे थी वो आपसे कुछ सवाल पूछना चाहती है स्वाती तो नहीं लिया गया जिसके चलते ट्रेन आगे चली गई तो एक उसके लिए जिमेदार कौन है कि सही डिसिजन नहीं लिया गया और इतने सारे लोगों को लगबग 12-1300 लोगों को इतना इस तरह के हालात से गुजरना पड़ा और दूसरी बात यह है कि रेलवे की और से आ लेकिन हमने बहुत सारी लोगों से बात कि हर एक डिब्बे के अलग अलग तो वहां की लोगों ने सबने नाकार दिया यहां पर कई लोग भी है क्या आपको पानी मिला रेलवेल से क्या आपको चाय मिली नहीं मिली नहीं क्या आपको कुछ मिला कुछ नहीं मिला तो उदास अंचा परोर आपला संपर्कत वुट्ड़ाय यहां प्रत्यक्ष मदत मिला लागते इंडीयारेफ ची टीम पोचाला शुरा पुषिर धाला कदाची रेलवे प्रशासन अनिक अंडीयारेफ कीमा अंडीयारेफ ला पाठेवल पाई जे हान दिरने गहला सुरा थोड़ा सा कि सगया गोश्टी एक साधांटा पाच वास्ता एंडियारेफ ला कॉल करना है तलानी तैचा नंतर एंडियारेफ टीम जी रात्रो भर ही त्या लोकल चा ओपरेशन कुरून नुक्ती स्पोश्ट लिवती ती पुन्हा परत पावली तशीस निगाली जहां पाणी न गेता त त्यांचर हे मनना है कि तिकड़े ट्रेन अडक लेली आहे फैन, लाइट आणी फोन चार्जिग हे सगल बंद अस्ताना लोकानी मात्र ट्विट बगाई से या अशा लोकान ना ट्विट बगाई ची किती सवेश्ते है वह रुध लोका लहान मूला यानना ट्विट लोकाना फक्त नुस्ता शब्दान ची मदद अशी देनार असेल, चहाँ पान न देता, नुस्ता शब्दान ची माध्य मत नजर चहाँ पान पोच हुआत असेल, तो त्याचा खरतर या ट्विट चा आणी याचा कई फाइदा नहीं है, दूसरी वुश्य मिलें तुमसा दिपक सुर्वे, त्याचा बरो ड्राइवर, आमी चाउघन चा याँ टीम ना पूर्ण फॉलो केला अंधिरी पासून, तर या वांगणी चा या छोटा गावा परेंत, एक तर रस्ता खडतर में पेशा पॉठोल्स वाला रस्ता आणी मधे खुब जास्ता ट्राफिक जा इतक आड़चन यालेले आए, तुझा मागे जे सगळे प्रवासी बस ले अले आए, टैंचा आड़चन चा पाढ़ा आईकाल आपलेला नकीच आउडेला कलेल की निमकी ते काय परिस्तिती मधे होते नकीज अपन थे टैंचागड़े जाविया फक्त मी हीतकस कंप्लीट करते का अखा सुड़का वर चोड़ूं मग थे खाली उतरले आणि मग या ओपरेशन ला सुर्वा जाले लिया यानि साजी कसे तो उशिर हाँ होना अपिशुप या सगया परसिती मदे आता अपन लोकन कड़े वड़ू यान टैंचागड़ना जाणूंग आपन टैंचागड़ना जाणूंगी वज़र आता अपन बगितला यह सगया वयवरुद्ध महीला और पूरुशायत जे सांगली लाएका धार्मिक करेकरमा साथी जात होते आणि सांगली उतरनार होते प पिनाना ने, कुछ नहीं उसे को भी भाव पूछा यह को होंने किidée बतायी क्या हुआ पस वोग différentes ही हो का होगा हमारा आगे लेगे के पीछे कुछ भी हमें जवाब नहीं मिल रहा था हम सब सिनियर सिटीजन हैं हम आमरे गुरुदेव के दर्षन कंदके के लिए जा रहे थे तीस उपास का पार्णा था ग्यारा जन ने तीस उपास किया था उस पारने के लिए हम लोग ने जा रहे थे अच्छा और ऐसे में जब इस तरह का अगर हाथसा हो जाते हैं अपकी ट्रेन पूरी तरह से बंद हो गए आपको यह कब पता चला कि ट्रेन आगे अब जाहीं नहीं पाएगी रात को पता चला या फिर रेलवे की जो अधिकारी कहरें कि लोग सोय थे उनको पता नहीं था सुबह पता चला लेकिन पता चला तो हम तो बदलापूर में ही है तो हम तो एकदम चौक गए कि क्या हो गया और जब और जब सूरज के किनो के बाद जब आपने वह सब पानी आसपास देखा तो डर लगा लगा कि यहां से बहां निकलेंगे थोड़ा चौक गए उतनी दिर में पुलीस आ लेकिन इवेक्वेट करने के लिए रिस्क्यू टिम के एरज्जमेंट है वह हमने जरसल वह काम काफी काभिले तारीफ है खर्ता त्या काम चिस्तूति भाइलास पर ये एंडी आरेफ टीडियारे पाणी नेवी एंडियारेफ से है महत्वास काम है मला संगा तुमी जेवा बगितला चार बाजोनी पानी भर ले भीतिवाटली क्याता है काई माजा अगे अगर आप ट्रेंड की आता करते हो तो आपको लगता है कि आप दर जाओगे बारिश की दिनों में अगर आता करते है कि दर तो नहीं जाएगा लेकिन प्रोपर ली कोई एरेंजमेंट नहीं बहुत लेट आया लेश्कु टीम को यह लोग ने बुलाया लेट आया और वह भी जो बोट का जो वियस्ता किया वह भी हमको पाड के पास चुड़ा पार चड़ने का उतरने का और एक बोट को सिद्धा गाहों के पास लेके आए कि उसको बिलकुल चड़ना नहीं तो सब शिलाकों में पजल जल्जमा हुआ था तो यह लुद्धा वेरी नाइस पीपल उरा गाम वाला जो है फिर्ट कीजलप किया पाणी का बिस्कुट का चाय और सबका वज्जन कषण जोब कर अब मिलें जुआ ही बंदर निस अकली ही पोगोंच लिए ते वा तैना पाणी तो आपको लगता है कि यह जो एक बुरा सपना बनके आपको बार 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 इस तरह से उपर चला तो जरा गबरत हो गाए तो अभी आप यह बताई कि अभी को लाप हो जाने के लिए जैसे गाड़ी के अरेंजमेंट की गई है तो आप कोलापूर जाएंगी या फिर आपके घर आप लोटना पसंद करेंगी अब आप सब लोग ठके है डरे है क्या हुआ है बहुत परेशान हो गया है बंबाई पोलिस ने एंडेप टीम ने और गामवाल ने जो अमको बहुत हिल्प किये उसके लिए उसको अगधनी वाद बोलते अपन बगतों हे ठकलेले चेहरे आएत उदास चेहरे आहेत बन टैसला तात एक आनंद आहे कि या सगया मोठा एवड़ा प्रकर्णतनों हे सगी मंड़ी सुखरूप पने वास्तेले सगयी मंड़ी कांदिवी वाली बोरुली चेहरे आता बदलापुरत न बोरुली एवड़े अपने ता किया किया अथ्जी आएत न ऐस दब्लुवत बढवाले पने बढ़ा पोलतों हे सेपार को घो सुटका जहलेली आहे 17 तासे काय करो दोते या आधी हे रेसकी हो शकलेल अस्त एवडाच अपला सवाल होता ते वड़ेस प्रश्णा पन वीचार ले होते मातर ते उत्तर देनास ते बांधिल 1020 स्वता हाला समझ लने आणि आपन ही निश्चित पने खातरी गेव। निउज 18 लोकमत चा माध्यमातून हे प्रश्णा इथुन पूर्चा कालात रेल्वेचा आधिकार्यांची बोलून धसास लावन्याचा प्रहत्न निउज 18 लोकमत निश्चित करेड़। याँ सोबत चेक छोटा साब रेक गिवेथ सर्वो प्रकार्चा आप्डेट साथी पात्रा निउज 18 लोकमतून निश्चित करेड़।